Hey everyone, welcome to my channel Discover Study with your political science mentor Preeti Bora. दोस्तों आज हम कवर करने जा रहे हैं social constructivism यानी कि सामाजिक रचनावाद, जो कि है हमारा लेक्चर नंबर 21। इससे पहले भी मैंने इंटरनेशनल रिलेशन के पर्सपेक्टिव से करेंगे हम ये कवर। इससे पहले मैंने आपको realism, ठीक है, neo realism, liberalism, neo liberalism, structural Marxism, ये सारी theories और मार्क्सिज्म, ये सारी theories करा रखी है। आज हम social constructivism कर रहे हैं international relations में, और ऐसी आपको सारी theories मैं करा दूंगी इंटरनेशनल रिलेशन की, और अप्रोचेस जितनी भी आपको theories वगैरह है ये सब कुछ करा दूंगी। बस आपको एक काम करना है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन दबा दो, क्योंकि उससे क्या होगा कि कभी भी कोई वीडियो आएगी तो आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन आ जाएगी, ठीक है। और मोस्ट प्रोबेबली अब मैं 8 बजे वीडियो डालना शुरू करा है, राइट। अ, इससे पहले कि मैं लेक्चर शुरू करूं, एक आपसे रिक्वेस्ट है कि लाइक करा करो वीडियोस को और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करो, बिकॉज अगर शेयर करोगे तभी तो थोड़ी एनकरेजमेंट मिलती है ना कि नई वीडियोस डालने की, फ्रीक्वेंसी बढ़ाने की, तो आप ही का फ़ायदा है अल्टीमेटली। तो चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। बट स्टार्ट करने से पहले एज यूजुअल मैं आपको बताना चाहूँगी कि हमारा अनअकैडमी में, बिकॉज आपको पता है मैं अनअकैडमी में भी UGC NTA NET JRF की, अ, कोचिंग देती हूँ, राइट, एजुकेटर हूँ। तो, अ, इसका मैं बता देती हूँ आपको, पेपर 1 के लिए ना फेब 26 को पेपर 1 के लिए आपका क्या होने वाला है, एक स्कॉलरशिप टेस्ट होने वाला है, राइट। स्कॉलरशिप टेस्ट है, 19 फरवरी को भी हुआ था, पिछले सैटरडे भी हुआ था, अब नाउ इस सैटरडे भी होगा। टाइमिंग होती है आपकी 4 पीएम के बाद। रजिस्ट्रेशन के लिए नीचे लिंक दे रखा है मैंने, ठीक है, रजिस्ट्रेशन लिंक आपका डिस्क्रिप्शन में है, उस पर आप, अ, रजिस्टर करवा लो अपने आप को, फ्री ऑफ कॉस्ट रजिस्ट्रेशन है। All India live scholarship test है ये, जिसमें आप कहीं से भी अटेम्प्ट कर सकते हो, लाइव अटेम्प्ट कर सकते हो, राइट। और डिटेल्ड आपकी एग्जामिनेशंस की एनालिसिस होगी टॉप एजुकेटर्स द्वारा, एंड उसके बाद आपको स्कॉलरशिप एंड प्राइजेस मिलेंगे, ठीक है। एक बार मैं आपके, अ, लिए बता देती हूँ कि क्या स्कॉलरशिप एंड प्राइजेस है। जो टॉप आएगा, जो टॉप रैंकर होगा, उसको 100% स्कॉलरशिप प्लस एक लैपटॉप मिलेगा, ठीक है। सेकंड टू फिफ्थ वाले को 75% स्कॉलरशिप प्लस एक टैबलेट, सिक्स टू फिफ्थ फिफ्टींथ वाले को 5000 तक का गिफ्ट वाउचर ईच एंड आपको 50% स्कॉलरशिप मिलेगी। 16 टू 50 रैंक वालों को 2500 का वाउचर और 25% स्कॉलरशिप एंड 51 टू 100 का 25% स्कॉलरशिप। तो, अ, मैं चाहती हूँ कि आप एटलीस्ट किसी ना किसी कैटेगरी में तो फॉल करें डेफिनेटली। एंड, अ, आपका जो एनरोल करने के लिए अनअकैडमी में मैं अपना कोड बता देती हूँ आपको, Preeti B life. Preeti B life is my code for 10% discount, right. Preeti B life code है मेरा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कल हमने देखा था, मैं आपको एक बार थोड़ा बहुत रिवाइज करा देती हूँ। कल हमने, अ, नियो लिबरलिज्म देखा था, ठीक है, लिबरल के उसके हमने सारे फीचर्स पढ़े थे, अजम्पशंस पढ़ी थी, ठीक है, ये सब कुछ हमने देख लिया था। आज जो हम social constructivism करने वाले हैं उसका देख बता देती हूँ।
social constructivism, ठीक है, social constructivism यानी कि क्या है आपका सामाजिक रचनावाद, राइट, सामाजिक रचनावाद। तो पहले तो मेरे को आपको बताना पड़ेगा कि कमेंट सेक्शन में मुझे बताओ कि फादर ऑफ social constructivism कौन है, इसके सबसे बड़े प्रोपोनेंट कौन है, और जो ये constructivism टर्म है वो किसने कॉइन की थी, ठीक है, ये किसने कॉइन की थी। जस्ट थर्टी सेकेंड ले लो एंड फटाफट से इन क्वेश्चंस के आंसर दो, बिकॉज देखो पार्टिसिपेशन मस्ट होना चाहिए, क्योंकि अगर आप पार्टिसिपेशन करोगे तभी तो आपके कॉन्सेप्ट इंप्रूव होंगे ना, अच्छे होंगे। constructivism जिसको आप रचनावाद बोलते हो, ठीक है, रचनावाद बोलते हो, मैं बताऊंगी कि क्या मीनिंग है। ये टर्म की बात करूं तो ये टर्म कौन गई की गई थी, निकोलस ऑनफ द्वारा, ठीक है, निकोलस ऑनफ द्वारा ये टर्म कॉइन की गई थी। फादर ऑफ social constructivism कौन है, मैं बता देती हूँ। Father of social constructivism this is Vygotsky, this is Vygotsky, ठीक है। और सबसे बड़े प्रोपोनेंट, ठीक है, ग्रेटेस्ट प्रोपोनेंट की अगर मैं बात करूं, ठीक है, ग्रेटेस्ट प्रोपोनेंट यानी कि इसके अगर मैं थिंकर की बात करूं जो बहुत भी प्रॉपर, प्रोमिनेंट है, greatest prominent, proponent, this is, बताइए, बताओ, anarchy is what state make of it, ठीक है, ये बुक है इनकी, मैंने आपको हिंट दिया है, मुझे बताओ कि कौन है ये। This is your Alexander Wendt, Alexander Wendt, इनका एक आर्टिकल है, सॉरी इनका एक आर्टिकल आया था आपका, anarchy is what state make of it, anarchy is what state make of it, anarchy यानी कि अराजकता, राइट, इस पे इनका पूरा आर्टिकल आया था। द सोशल कंस्ट्रक्शन ऑफ, इसका आगे भी टाइटल था anarchy is what state of make of it, the social construction of, किस तरीके से सोशली कंस्ट्रक्ट होती है, कंस्ट्रक्शन ऑफ पावर पॉलिटिक्स, कि किस तरीके से पावर पॉलिटिक्स जो सोशली कंस्ट्रक्ट होती है, इस पे इनका फोकस था, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके प्रोपोनेंट हैं, दिस इज Alexander Wendt, इनकी ये बुक थी the theory of power politics, यानी कि इनकी जो आगे इंटरनेशनल पॉलिटिक्स भी इनकी बुक है एक, ठीक है, बुक लिखवा देती हूँ क्योंकि बार बार एग्जाम में पूछते हैं, ठीक है। The theory of international politics, ये दो, ये बुक है, राइट, नाइन, नाइनटीन नाइनटी नाइन में आई थी, राइट। ये, ये एक तो इनका आर्टिकल और दूसरा इनका जो बुक है, ये जो आर्टिकल है दिस वाज इन 1992, ठीक है, ये आर्टिकल था इनका, और ये क्या थी, ये आपकी इनकी बुक थी, राइट। इससे पूरा आप बता सकते हो कि क्या है आपका ये social constructivism, ठीक है। अब मैं डिफाइन करने की कोशिश करती हूँ, ठीक है, कोशिश करती हूँ, देखते हैं सफल होती है, आपको समझ आता है नहीं। फर्स्ट फैक्ट ये रहा, सेकंड फैक्ट ये रहा, थर्ड फैक्ट ये रहा, इनकी ये दो बुक्स ये रही, ये बुक्स और आर्टिकल ये रहा, ठीक है। अब पहले मुझे बताओ social constructivism होता क्या है, ठीक है। हरी अब जिसको आता है ना वो कमेंट सेक्शन में लिख सकता है। तो social constructivism का मैं बताती हूँ। social constructivism, सामाजिक रचनावाद, एक बेसिकली अप्रोच है आपको इंटरनेशनल रिलेशन पढ़ने की। और बेसिकली अब मैंने आपको नियो liberalism, नियो realism कराया था ना, उसका ही अपोजिशन बोल दो, ठीक है, उसका ही अपोजिशन बोल दो, जिस जो ये बोलता है कि जो आपका, अ, international relations है ना वो आपके सोशली कंस्ट्रक्ट होते हैं, ठीक है, सोशली कंस्ट्रक्ट होते हैं, हर एक चीज, हर एक चीज आपका सोशली कंस्ट्रक्ट होता है, यानी कि इसका फोकस अगर, अ, मैं बता दूं कि कैसे आई है थ्योरी, तो neo liberalism and neo realism, इनका फोकस जा रहा था ओवर मटीरियलिज्म पे, ठीक है, भौतिकवाद, मटीरियलिज्म की हर एक चीज ना मटीरियलिज्म पे ज्यादा फोकस कर रही थी, चाहे उनका कॉपरेशन हो या कॉन्फ्लिक्ट हो। इसको अपोज करते हुए एक थ्योरी आई, उसने बोला कि नहीं, मटीरियल का नहीं बल्कि आइडियाज का भी बहुत बड़ा रोल होता है, और सिर्फ आइडियाज का नहीं बल्कि मटीरियल और आइडियाज दोनों का बहुत बड़ा रोल होता है, और ये दोनों एक सामाजिक वे में, ठीक है, सामाजिक सोशली अगर मैं इनको देखूंगी, सोशली एनालाइज करूंगी, तब मेरे को पता चलेगा कि किस तरीके से रोल प्ले हो रहा है, किस तरीके से एक रिलेशनशिप है। रिलेशनशिप किसके बीच में, इंटर सब्जेक्टिविटी बोलते हैं ना, ये रिलेशनशिप बोलते हैं बिटवीन एक्टर्स। एक्टर्स क्या होते हैं? एक्टर्स वो सारे लोग होते हैं जो इंटरनेशनल रिलेशन में पार्ट लेते हैं एंड डिसीजन मेकिंग को इन्फ्लुएंस करते हैं। जैसे कि आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्टर है आपका स्टेट, उसके बाद इंडिविजुअल भी है आपके, और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, इंटरनेशनल एनजीओज वगैरह ये सब हैं, राइट। ये बोलते हैं कि जो आपका international relations हैं, इंटरनेशनल रिलेशन वो शेप किए जाते हैं, यानी कि उसके डिसीजन, उसके जिस तरीके से वो काम कर रहा है वो शेप किए जाते हैं आइडियाज वाले फैक्टर से। और कैसे आइडियाज, ठीक है, कैसे आइडियाज, क्या वो अभी ऑलरेडी प्रेजेंट है? तो यस, ये ऑलरेडी सोशली कंस्ट्रक्ट करते हैं, राइट। एक नॉलेज पे डिपेंडेंट है, यानी कि ये बोलते हैं हर चीज की डिपेंडेंस सिर्फ और सिर्फ ये क्या है, नॉलेज प्लस एक्सपीरियंस, यानी कि आप ऐसी नॉलेज जो आप एक्सपीरियंस से लिए हो या फिर न्यू नॉलेज, ठीक है, यानी कि हर एक चीज के पीछे कुछ ना कुछ आइडिएशनल, कुछ ना कुछ विचारिक रीजन होते हैं, राइट। नॉट सिंपली आपका मटेरियल फैक्टर नहीं होते। कलेक्टिवली अगर मैं बोलूंगी ना तो ये आइडेंटिफाई करते हैं, ठीक है, कलेक्टिवली अगर मैं बोलूंगी ये आइडेंटिफाई करते हैं कि यार आपकी नॉलेज, ये अब जैसे इस चीज को ना हम ना एजुकेशन थ्योरी में भी पढ़ते हैं कभी कभार कि यार हमारे समाज में जो भी कुछ हो रहा है ना उसका सोर्स क्या है, नॉलेज ही है। और ये नॉलेज ऑलरेडी एग्जिस्ट भी कर सकती है। ऐसा नहीं है कि ये वाली नॉलेज वो होगी जो सारे जो समझदार लोग हैं उनके पास, नहीं, आपका एक्सपीरियंस से आप कुछ सीख रहे हो, आप ऑलरेडी आप स्किल आपने सीख रखा है, या फिर नया चीज तुम कुछ ट्राई कर रहे हो, सब चीज के पीछे जो एक्चुअल डिसीजन आएगा that will lead to international relation. ठीक है, जो फाइनल डिसीजन होगा उस हिसाब से आपके इंटरनेशनल रिलेशन शेप किए जाएंगे, राइट। और बेसिकली ये देखते हैं दो चीजें, एक तो आइडेंटिटी और दूसरा इंटरेस्ट ऑफ एक्टर्स। कि यार ये जो इंटरेस्ट तो हमने देखा था कि यार इंटरेस्ट वाली जो चीज है, इंटरेस्ट वाली चीज आपने हमने उसमें भी देखी थी, आम, realism में, नियो realism में, इसमें हमने देखी थी कि यार सब अपने इंटरेस्ट के हिसाब से काम करते हैं। अब ये इंटरेस्ट उनके कैसे बने, इसमें एक क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर दिया जाता है कि यार ये जो इंटरेस्ट है, ये जो आप सो कॉल्ड नेशनल इंटरेस्ट बोलते हो, जिसके बेसिस पे आपका ये इंटरनेशनल चल, रिलेशन चल रहे हैं, ये कैसे फॉर्म हुए सोसाइटी में? ये भी तो किसी ना किसी तरीके से सोसाइटी में किसी स्ट्रक्चर में फॉर्म हुए हैं, राइट। इसका आंसर देने की कोशिश करते हैं। तो ये बोलते हैं ये सोसाइटी में ना अपनी आपकी डिफरेंट आइडेंटिटीज हैं, ठीक है, डिफरेंट आइडेंटिटीज हैं, एंड उसी के बेसिस पे आपके, आपके different knowledge and different experience हैं, एंड इसी नॉलेज एंड एक्सपीरियंस ने आपके सोसाइटी को आइडियाज दिए, एंड उस आइडियाज से ही आपके इंटरनेशनल रिलेशन, मतलब नेशनल इंटरेस्ट आए, और नेशनल इंटरेस्ट के बेसिस पे आपके इंटरनेशनल रिलेशन जब भी आप इंटरेक्ट करते हो तो वो आते हैं, राइट। तो अभी तक मैंने क्या बताया कि नियो liberalism और नियो realism जो फॉलो करते थे कि यार मटेरियलिज्म पे फोकस है, इन्होंने बोला कि नहीं, मोस्टली आइडियाज में है एंड मटेरियल दोनों पे। जो आइडियाज सोशली कंस्ट्रक्ट किए जाते हैं, एक्टर्स के बीच में रिलेशनशिप है, जो कि आप रिलेशनशिप जब भी आप इंटरेक्ट करते हो कुछ नई नॉलेज, कुछ नई एक्सपीरियंस आपको मिलता है, उसके बेसिस में आपके इंटरेस्ट हैं वो चेंज होते रहते हैं, एंड जिस हिसाब से ये चेंज होते रहते हैं उस हिसाब से आपकी इंटरनेशनल रिलेशंस चलते हैं, राइट। नेक्स्ट आता है कि इसमें एक टर्म होती है इंटर सब्जेक्टिविटी, इंटर सब्जेक्टिविटी, ठीक है, इंटर सब्जेक्टिविटी, इंटर सब्जेक्टिविटी, एजेंसी और आइडेंटिटी ऐसे स्ट्रक्चर, ये सब चीजें इसमें आती है जब भी आप इंटरनेशनल रिलेशंस में ये प-, अ, ये पढ़ते हो। तो, अ, इसमें ना एक क्वेश्चन पूछा जाता है, सबसे पहले Alexander Wendt का ही पूछते हैं, ठीक है, Alexander Wendt को ही मैं बताती हूँ। Alexander Wendt पूछते हैं कि anarchy is what state make of it, कि अनार्की क्या है, ठीक है, अनार्की अराजकता, अनार्की अराजकता, अराजकता एक ऐसी पोजीशन है जहां पे लॉ एंड ऑर्डर सही नहीं है, राइट। अराजकता क्या है, ठीक है, क्या है अराजकता? कुछ नहीं है, वही है जो स्टेट ने खुद बनाई है, यानी कि आपका जैसे सिविल अनरेस्ट हो रहा है, कुछ भी हो रहा है, आपके खुद के डिसीजन के बेसिस में हुआ रहा है ना, लोगों से क्या एक्सपीरियंस आया, लोगों से क्या रिव्यू मिले, उस बेसिस पे हो रहा है ना, किसी बाहर वाले ने तो नहीं बनाई है ना। और इसी स्टेट जो कि ये पावर पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व है, ठीक है, पावर पॉलिटिक्स में जो इन्वॉल्व है, ये खुद के लिए बनाती है अनार्की, ठीक है, ये खुद ही कंस्ट्रक्ट करती है, इसकी खुद की सोसाइटी में कंस्ट्रक्ट की गई होती है, राइट। मेन फोकस इनका खुद का होता है। अगर आपका सिस्टम बहुत ज्यादा स्ट्रांग है तो कोई बाहर वाला पर्सन, बाहर वाले जो स्टेट है, बाहर वाले जो एक्टर्स हैं, वो आपकी सोवरेनिटी को क्रॉस करके अनार्की नहीं एस्टैब्लिश कर सकते। यानी कि तुम्हारे खुद के सिस्टम में जो प्रॉब्लम्स थी उसकी वजह से आती है। अब इसमें बोलते हैं कि इन सब चीजों में जब भी मैं पावर पॉलिटिक्स की बात करती हूँ ना, तो culture, ठीक है, आपका culture, लैंग्वेज और आपकी identity, ये बहुत मैटर करते हैं कि आपके क्या गोल्स हैं, क्योंकि यही डिटरमाइन करते हैं कि आपके गोल्स क्या हैं। गोल्स मतलब नेशनल इंटरेस्ट क्या है, क्योंकि पहले आपके लोकल लेवल पे इंटरेस्ट बनेंगे एंड फिर नेशनल इंटरेस्ट करेंगे ना। तो ये बोलते हैं कि इन सब का ना बहुत बड़ा रोल है एंड जिस तरीके से ये सब चीजें चेंज होती रहती हैं उस तरीके से आपका नेशनल इंटरेस्ट भी साथ के साथ चेंज होता रहता है। ये सारे जो इंटरेस्ट हैं ये सब है, ये सोशली कंस्ट्रक्ट किए जाते हैं, ठीक है, सोशली कंस्ट्रक्ट होते हैं। जैसे सोशल सोसाइटी में आपके कुछ norms बनेंगे, कुछ वैल्यूज आएंगी, ठीक, कुछ आप प्रिंसिपल्स फॉलो करोगे, राइट, कुछ आप अज्यूम करोगे कि अच्छा अच्छा ये वाला सिस्टम है, कितनी आपकी अवेयरनेस बढ़ेगी, ठीक है, इस हिसाब से आपको एक सोशली एक सिस्टम मिलता है, ठीक है। ये जब आपका ये सारी चीजें हो जाती है तो एक नॉलेज गेन करते हो कि अच्छा ये सिस्टम है। जैसे हमारा, हमारे पे क्या नॉलेज है, हमारे पास ये नॉलेज है कि यार हमारा डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर है, कॉन्स्टिट्यूशन सुप्रीम है और हमें लॉज फॉलो करने हैं, तो हम उस हिसाब से काम करते हैं। जब ये नॉलेज क्रिएट हो जाती है ना, तब हम बताते हैं कि यार हमारी स्टेट किस तरीके से चलनी चाहिए एंड फिर हम क्या कर रहे हैं, इंटरेक्ट करते हैं, ठीक है। इंटरेक्ट जब करते हो ना तो इंटरेक्ट में एक सब्जेक्ट, एक टर्म आती है इंटर सब्जेक्टिविटी। इंटर सब्जेक्टिविटी का मतलब है कि डिफरेंट एक्टर्स, ठीक है, डिफरेंट एक्टर्स आपस में क्या है, कोई भी एक्टर प्रॉपरली इंडिविजुअली इंडिपेंडेंट नहीं रह सकता। जैसे कि स्टेट है, सिर्फ स्टेट स्टेट आपस में इंटरेक्ट करके नहीं रहेंगी, स्टेट आपके इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से, आपके इंडिविजुअल सबसे इंटरेक्ट करती है। तो जितने भी डिफरेंट एक्टर्स है ना, उनमें ना एक रिलेशन है, ठीक है, उनमें एक रिलेशन है एंड ये आपस में क्या करते हैं, इंटरेक्ट करते हैं। एंड मोस्टली हमने देखा है कि अभी के समय में ये इंटरेक्शन का इनका वे होता है कि प्रॉब्लम जो भी है उसको या फिर कॉन्फ्लिक्ट जो भी है इसको हम क्या करें, सॉल्व करें। सॉल्व क्यों करें, क्योंकि हमने समाज में कुछ वैल्यूज वगैरह norms में ये देखा है कि यार अगर हम सॉल्व कर लेते हैं प्रॉब्लम तो क्या हो जाता है, इजीली अगर हम सॉल्व कर रहे हैं तो हमें विन विन सिचुएशन हो जाती है। तो ये सारी चीज हमारी क्या है, सोशली कंस्ट्रक्ट हुई है और इसका मेन फोकस है इंटर सब्जेक्टिविटी की। ऐसा नहीं है कि स्टेट स्टेट से ही इंटरेक्ट कर रहा है, इंडिविजुअल इससे, ये सब लोग आपस में एक दूसरे के साथ डिफरेंट एक्टर्स आपस में इंटरेक्ट कर सकते हैं, राइट। ये, ये दूसरा पॉइंट बोलते हैं। अब अगर मैं इनके आपसे एक क्वेश्चन पूछूं कि यार स्ट्रक्चर ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि एजेंसी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कि स्ट्रक्चर किसी भी चीज का आपका स्ट्रक्चर ज्यादा इंपॉर्टेंट है या फिर एजेंसी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एजेंसी होता है कि वो माध्यम जिसके थ्रू डिसीजन लिया जा रहा है। जैसे कि समझ लो एक तो है आपका स्ट्रक्चर, डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर है, ठीक है, स्ट्रक्चर में एग्जांपल आ गया कि आपकी डेमोक्रेसी है। एजेंसी डेमोक्रेसी आप कैसे कर रहे हो पूरे, कि जैसे यूएन में आपने अपने प्रतिनिधित्व भेजे, अपने आपके पीएम रिप्रेजेंट कर रहे हैं आपको कहीं पे, ये एजेंसी है। तो दोनों में से क्या इंपॉर्टेंट है बताइए?
बताओ। स्ट्रक्चर होता है वे ऑफ डूइंग थिंग्स, कि किस तरीके से काम हो रहा है, क्या पैटर्न है आपकी सोसाइटी का, ठीक है, क्या सिस्टम आप फॉलो कर रहे हो, ठीक है, हर एक का कुछ एक का कुछ फंक्शन है, राइट। एजेंसी क्या होती है, ठीक है, एजेंसी क्या होती है कि मीन्स क्या है आपके, किस तरीके से आप अपने आप को एक्सप्रेस कर पा रहे हो, किस तरीके से आप अपने आप को नेगोशिएट कर पा रहे हो, ठीक है, किस तरीके से आप डिसीजन ले रहे हो, राइट। अब मुझे बताओ कि कौन ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोनों में से, बताइए, कमेंट सेक्शन में लिख दिया करो, क्योंकि आ, सही रहता है अगर आप कमेंट सेक्शन में लिखोगे, राइट। तो मुझे बताओ कि दोनों में से कौन इम्पोर्टेंट है। स्ट्रक्चर में आप क्या करते हो, इनवर्ड फंक्शन है एक तरीके से, कि आप क्या कर रहे हो, आप अपने जो स्टेट है उसके अंदर क्या चेंजेस है मेनली आप उस पर फोकस करते हो। एजेंसी क्या है, एक तरीके से आउटवर्ड फंक्शन है कि आपके आउटवर्ड प्लस इनवर्ड जो दोनों फंक्शन है, ठीक है। आपके जो स्टेट है उसके इंटरेस्ट को क्या करता है वो, ये रिप्रेजेंट करता है, ये रिप्रेजेंट करता है, ये आपको क्या करता है, ये आपको एक सिस्टमेटिक वे में एक स्ट्रक्चर बनाता है, ये आपकी वैल्यूज बनाता है। तो जब तक ये दोनों का मिश्रण नहीं होगा ना, तब तक आपका कुछ भी सक्सेसफुल नहीं होगा, राइट। जैसे कि अगर आप एक डेमोक्रेटिक कंट्री हो, आप यूएन में जा रहे हो, डेमोक्रेसी को रिप्रेजेंट कर रहे हो, तभी तो आपकी सुनेंगे ना। अगर आप डेमोक्रेटिक ही नहीं हो तो क्यों सुनेंगे आपकी, ठीक है। तो दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है जब भी मैं social constructivism की बात करती हूँ, ठीक है। दोनों में कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए, दोनों ही पूरा कलेक्टिवली बहुत ही इंपॉर्टेंट है, राइट। अभी हमने बात करी अभी तक कि इंटरसब्जेक्टिविटी है, identity है, उनके इंटरेस्ट है, सोशली कंस्ट्रक्ट की जाती है नॉलेज, और नॉलेज ऐसा नहीं है कि पहले से ही है, पहले वाली नॉलेज और नई वाली नॉलेज दोनों है, स्ट्रक्चर और एजेंसी का बहुत बड़ा रोल है, ठीक है। ये आइडियाज पे मेनली डिपेंड करता है, राइट। सो अब इसमें आप बताइए कि जो आइडियाज हैं किस तरीके से मतलब रेलेवेंट है, मतलब किस तरीके से ये चीजें रेलेवेंट है हमारे इंटरनेशनल रिलेशन में, बताओ। क्या ये आइडियोलॉजिकल वॉर ही नहीं था जो जिसमें कोल्ड वॉर हुआ, क्या ये आइडियाज में ही डिफरेंस नहीं था कि मतलब जिससे की वजह से इतने सारे वॉर्स हुए? ऑब्वियसली इसलिए हम शेप करना चाहते हैं इन आइडियाज को, इन आइडियाज को इस तरीके से मोल्ड करना चाहते हैं कि हमारे लिए एक जो सिस्टम बने वो पॉजिटिव बने, राइट। तो हम इंटरेक्शंस को भी उसी तरीके से मोल्ड करते हैं, जैसे कि हमने सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद इतने सारे international organisation, regional organisation, treaty, conventions ये सब बनाई, राइट। ठीक है, इतना समझ में आ गया, इतना समझ में आ गया? मुझे ना लिख दिया करो कभी भी, कोई भी आपको प्रॉब्लम हो ना मुझे लिख दिया करो। तो अब देखो, अगर मैं आप बात करूंगी, एक एग्जांपल देती हूँ छोटा सा। पहले हम फोकस करते थे हार्ड पावर पे कि गए वॉर कर लिया ये सब, अब हमारा थोड़ा एक शिफ्ट आया है, ठीक है। फिर जोसेफ ने बोलता है शिफ्ट आया है किसमें, सॉफ्ट पावर पे। अब अब क्या है, अब सॉफ्ट पावर से भी थोड़ा शिफ्ट आ गया कहाँ पे, स्मार्ट पावर पे।
कि भाई टेक्निकल ये सब चीजें यूज करके, एड वगैरह यूज करके आप यूज करते हो, राइट। ये क्या है, ये नॉलेज आपको कहाँ से मिली, किसने बताया आपको, किसने बताया कि यार ये सब चीजें यूज करो, किसने बोला, आपको खुद ही आया ना। इसका सेंट्रल आइडिया क्या है, सेंट्रल आइडिया है आपका, ठीक है मैं इधर लिख देती हूँ, central idea of social constructivism. इसमें बोलते हैं कि सेंट्रल मेन आइडिया ये है कि भाई आइडियाज मैटर्स, ठीक है, आइडियाज हैं वो बहुत ही मायने रखते हैं, ठीक है, आइडियाज बहुत ज्यादा मायने रखते हैं, लेकिन आइडियाज सोल चीज नहीं होती जो आपके इंटरनेशनल रिलेशन को डिराइव करते हैं। एजेंट्स, स्ट्रक्चर, आपका इंटरेक्शंस सब इक्वली आपके इंटरेक्ट करते हैं, ठीक है, एजेंट, स्ट्रक्चर और इनके बीच में इंटरेक्शन, रिलेशंस, राइट, ये भी इक्वली आपको ड्राइव करते हैं। यानी कि अगर मैं सम अप करूँ, ठीक है, social constructivism, तो मैं बताना चाहूंगी, देखो social constructivism, neo liberalism और अच्छा पहली बात तो ये, अ, निकोलस ओनफ ने टर्म कॉइन की थी, वाइगॉट्स्की इसके फादर हैं, Alexander Wendt मेन प्रोपोनेंट है, ये इनका आर्टिकल और इनकी बुक देख लो। social constructivism में बोलते हैं कि ये जो जितनी भी नॉलेज है ना वो सोशली कंस्ट्रक्ट की जाती है, और नॉलेज से क्या आता है, आपका culture कैसे, अ, आगे करना है, social values, norms, ideas, principles, ये सब आता है जिन पे हमारा, अ, देश आधारित है, हमारा पूरा सिस्टम आधारित है। जैसे कि हमारा आइडियाज आया कि यार हमें ना फ्रीडम देना है सबको, तो हमने यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज दी। इसमें दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, एक तो आपकी आइडेंटिटी डिफरेंट आइडेंटिटी है और हर किसी के आइडेंटिटी के हिसाब से अपने डिफरेंट इंटरेस्ट हैं। इन इंटरेस्ट को पूरा करने के लिए हम सोसाइटी में बार बार डेलिब्रेशंस करते रहते हैं, कुछ डिसीजन पे पहुंचते रहते हैं। एक इंटर सब्जेक्टिविटी है। इंटर सब्जेक्टिविटी का मतलब क्या है कि आपस में जो एक्टर्स है डिफरेंट, उनके बीच में रिलेशन है, कोई एक एक्टर इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आपका स्ट्रक्चर और एजेंसी दोनों ही इक्वली इंपॉर्टेंट है। जब ये इंटरेक्ट करते हैं तो कुछ norms निकलते हैं, जैसे ट्रीटी, कन्वेंशंस वगैरह ये सब निकलते हैं, एंड उसके बेसिस में, ठीक है, उसी के बेसिस पे आप इनकी जिस तरीके से इंटरेक्ट करते हैं आप सोसाइटी को, इंटरनेशनल रिलेशन को मोल्ड करते हो, ठीक है। तो ये शेप करते हैं पॉजिटिव आइडियाज, और इस इनका मेन थीम है कि आइडिया बहुत मैटर करता है। अब इस चीज को पोस्ट मॉडर्निज्म और पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म से कंफ्यूज मत होना, क्योंकि वो चीज अलग है, वो मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में कराऊंगी, राइट। चलिए bye bye, take care and share करना मत भूलना, ठीक है।